तो टिश्यू की बात करें तो टिश्यू में जो सबसे पहली बात आती है, term tissue was given by Bichat, oh oh sorry Grew and Grew, वो बॉटनिस्ट ने प्लांट्स के लिए दिया था। और जो ये है इसने जूलॉजी में जिसने टर्म टिश्यू को इंट्रोड्यूस किया था वो था बाइकैट, और टिश्यू की स्टडी को हिस्टोलॉजी बोलते हैं, सिंपल सी बात है। तो टिश्यू जो है बेसिकली वो ग्रुप ऑफ सेल्स होता है, हमको पता है, that has a common embryonic origin. जैसे blood, blood is a group of cells that perform a specific function, ये भी उसकी लाइन का पार्ट है कि tissue is a group of cell that has common embryonic origin and has a specific function. तो ब्लड में देखें हम, ब्लड में टिश्यू जो है उसके, उसके जो सेल्स हैं एक साथ ऐसे कह नहीं सकते कि कहीं से मिले हुए हैं, पर उसको भी टिश्यू बोलते हैं ब्लड को, क्यों? क्योंकि वो उसकी कॉमन एम्ब्रियोनिक ओरिजिन होती है। टिश्यू चार प्रकार के हैं, epithelial, मस्कुलर, कनेक्टिव, न्यूरो। तो term tissue was, term epithelial was introduced by Ruysch. तो epithelial का मतलब क्या होता है बेसिकली? epithelial मतलब किसी के ऊपर या किसी के नीचे, किसी चीज़ के ऊपर पाए जाने वाला, समझ रहे हो? अब वो किसी ऑर्गन, किसी जैसे किसी कनेक्टिव टिश्यू के इनर लाइनिंग पे भी पाया जा सकता है किसी ऑर्गन की, और आउटर लाइनिंग पे भी पाया जाता है। तो epithelial मतलब अपॉन, रेस्टिंग अपॉन, ठीक है। तो epithelial का मतलब ये होता है ये एक्सटर्नल और इंटरनल सरफेसेस पे पाया जाता है बेसिकली। और ये तीनों germ layer, endoderm, ectoderm, mesoderm, तीनों से जो है अराइज होता है। Epithelial supported by non cellular basement membrane. तो लेट्स सी बेसमेंट मेम्ब्रेन। तो epithelial टिश्यू जो होते हैं, हमको इनकी खास बात एक यही पता है कि इनके बीच में नेग्लिजिबल, चाहे कोई सा भी epithelial tissue space, intercellular space तो बहुत कम होता है बेसिकली, और ये क्लोजली पैक्ड होते हैं ताकि अच्छे से ऑर्गन को कवर कर पाएँ ढंग से, कि कोई चीज़ है तो वो पैथोजन है या कुछ भी है तो वो इनको अटैक करे ना कि सीधा ऑर्गन में चला जाए, तो इसलिए इनके अंदर इंटरसेलुलर स्पेस बहुत कम होता है। तो ये epithelial टिश्यू होते हैं, ये एक बेसल लैमेला के ऊपर रेस्ट करते हैं, हमको पता है। तो बेसल लैमेला के दो पार्ट होते हैं basically, oh sorry I am really sorry, basement membrane के दो पार्ट होते हैं। पहला होता है बेसल लैमेला और दूसरा होता है रेटिकुलेट लैमेला या फिर रेटिकुलर लैमेला। तो इन दोनों को मिला के बोलते हैं बेसमेंट मेम्ब्रेन। तो जो बेसल लैमेला होती है बेसिकली हमारी, बेसल लैमेला को सिक्री म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स की बनी होती है, और ये जो है epithelial सेल बेसल लैमेला को सिक्रीट करते हैं। अगर रेटिकुलेट लैमेला की बात करूँ तो रेटिकुलेट लैमेला बेसिकली जो है रेटिकुलर फाइबर्स की बनी होती है, जो एसेंशियली कोलेजन फाइबर्स होते हैं, और वो जो है अंडरलाइंग कनेक्टिव टिश्यू के द्वारा सिक्रीट किए जाते हैं। ज़्यादातर हमने देखा कि epithelial टिश्यू के नीचे कनेक्टिव टिश्यू मिलता है, फिर हमारा ऑर्गन वगैरह मिलते हैं, तो वो एक अलग चीज़ है। तो ये देखो रेटिकुलर फाइबर्स और ये अंडरलाइंग टिश्यू के द्वारा सिक्रेट करते हैं। और मेन बात यह है, देखो आप देखोगे epithelial टिश्यू तक कोई भी ब्लड वेसल नहीं जा रही है, तो epithelial टिश्यू इसका मतलब एवेस्कुलर होते हैं, पर नर्व जा रही है, हम सेंस कर सकते हैं ना स्किन पे कुछ लगता है तो epithelial टिश्यू ए वेस्कुलर अपना न्यूट्रिशन जो अंडरलाइंग टिश्यू है उससे लेते हैं। अब इसके फ्री सरफेस पे epithelial टिश्यू के कुछ मॉडिफिकेशंस मिलती हैं एसेंशियली। तो मॉडिफिकेशन तीन तरह की होती है। माइक्रोविलाई, तो माइक्रोविलाई जो होती है सरफेस एरिया को बढ़ाने के लिए फॉर एब्जॉर्प्शन उसके लिए होती है। स्टीरियोसीलिया क्या होती है, सरफेस एरिया को बढ़ाने के लिए फॉर सिक्रीशन, ठीक है। एस से स्टीरियो, एम से मतलब माइक्रो, मेरे को दे दो रहे। काइनोसीलिया, काइनोसीलिया की मोटाइल सीलिया, ताकि किसी को मूवमेंट में मदद हो, जैसे म्यूकस को एक मूव करवाना ऊपर, या फिर जो इस तरह के टास्क हैं एग को मूव कराना, उसको काइनोसीलिया। सीलिया क्या होता है, सीलिया और फ्लैजिला याद है ना, देखा था नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होता है माइक्रोट्यूब्यूल्स का। तो जो इसके बाद देखते हैं जो epithelial सेल है, जैसे ये स्टीरियोसीलिया हैं बड़े वाले, ये माइक्रोविलाई होती हैं। तो epithelial सेल्स के बीच में जो है कुछ देखो, इस, इस उसको वो करो, ये जो बीच में नीली नीली है जहाँ पे नीला, ये यहाँ पे आप फोकस करोगे तो आप देखोगे यहाँ पे कई ऐसे सेल के बीच में ये जंक्शन बने हुए हैं ये। तो ये तीन तरह के सेल के बीच में जंक्शन देखने को मिलते हैं, इनको सेल जंक्शन बोलते हैं। ये तीन तरह के हो सकते हैं। पहला होता है टाइट जंक्शन। तो टाइट जंक्शन का एसेंशियली क्या होता है, ये जो है लीकेज को प्रोवाइड करता है, इसको जोनुला ओकुलेडेंस भी बोलते हैं। तो इसके अंदर से जैसे यहाँ से कोई ऑर्गन में से, जैसे कोई ऑर्गन है उससे कुछ फ्लूइड जाना है बाहर, तो वो जो है कहीं लीक ना हो, कहीं सेल्स के अंदर ना चला जाए, या समझ रहे हो ऐसे कहीं दूर इधर इधर उधर ना हो जाए, वापस इधर ना आ जाए, ऐसे तैर के साइडों में ना चला जाए। तो इसलिए ये होता है टाइट, जो टाइट जंक्शन, ये लीकेज को प्रिवेंट करता है। इसके बाद आता है एडहेरिंग जंक्शन। एडहेरिंग जंक्शन तो सेल, दो सेल को जोड़ के लगता है, उनको आपस से सेपरेट नहीं होने देता। तो ये जोड़ता कैसे है, बेसिकली एडहेरिंग जो करने वाले प्रोटीन होते हैं इसमें, उनको बोलते हैं कैडहेरिन प्रोटीन। दो, दो सेल को बीच में से ये प्रोटीन आपस में जुड़ जाते हैं ना, ठीक है। तो ये होते हैं कैडहेरिन प्रोटीन, ओके। और ये जो है साइडों में ये होते हैं टोनोफाइब्रिल्स। तो इसको डेस्मोसोम भी बोलते हैं एडहेरिंग जंक्शन का। डेस्मोसोम ये कंप्लीट डेस्मोसोम है, तो दो सेल को जोड़ रहा है, ये सेल और बेसमेंट मेम्ब्रेन को जोड़ने वाला है, हेमी डेस्मोसोम है। साइड में टोनोफाइब्रिल्स हैं, कैडहेरिन प्रोटीन है, ये हमारे डेस्मोसोम है। इसके बाद आता है gap junction. Gap junction essentially transport channel होते हैं, बेसिकली ये ट्रांसपोर्ट में मदद करते हैं, कम्युनिकेटिंग चैनल होते हैं। जितना ज़्यादा ये होंगे उतना अच्छा कम्युनिकेशन होगा दो सेल्स के बीच में। Allow passage of molecule, microtubule के अरेंजमेंट होते हैं बेसिकली ये। इसके बाद क्वेश्चन आता है कि लीकेज कौन सा जंक्शन प्रिवेंट करता है, तो टाइट जंक्शन। गैप जंक्शन तो हमको पता है क्या करता है एसेंशियली, और जो वो है जो उनके बीच गैप जंक्शन का नाम ऐसे आता है, गैप जंक्शन दो सेल के बीच में जो सोशल है उसको उस सोशल गैप को कम करता है, मतलब मिलान करता है। तो गैप जंक्शन, एडहेरिंग मतलब जो एडहेर करके रखता है। तो इसका आंसर है टाइट जंक्शन। तो अभी हम देख चुके हैं कि एपिथेलियम टिश्यू बेसिकली होता क्या है। एपिथेलियम टिश्यू होता क्या है, मतलब कि जो एपिथेलियम टिश्यू है वो कैसे, उसमें क्या-क्या मॉडिफिकेशन पाई जाती है, किस तरह का इंटरसेलुलर स्पेस होता है, बेसल में बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर लाई करता है। आप देखते हैं एपिथेलियम टिश्यू को क्लासीफाई करके। तो सबसे पहले एपिथेलियम टिश्यू को हम दो कैटेगरी में क्लासीफाई कर सकते हैं, सिंपल एपिथेलियम टिश्यू और कंपाउंड एपिथेलियम टिश्यू। तो सिंपल एपिथेलियम के अंदर जो है एक तरह से कह सकता हूँ मैं पाँच वो आते हैं, पाँच पाँच बेसिकली मैं एसेंशियली चार भी कह सकता हूँ, पर मैं पाँच ही कहता हूँ, चलो क्योंकि आगे देखेंगे। पाँच कैटेगरी आती है, simple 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 squamous epithelium, फिर है क्यूबॉइडल एपिथेलियम, कोलुमनर एपिथेलियम, जो ciliated epithelium, pseudostratified, pseudostratified basically ciliated का ही पार्ट है, पर एक नॉन सीलिएटेड सूडोस्ट्रेटिफाइड भी होता है, इसलिए हम इसको सूडोस्ट्रेटिफाइड को अलग ही रख लेते हैं। फिर ग्लैंडुलर, कंपाउंड में आता है दो स्ट्रेटिफिकेशन जिसमें स्ट्रेटा पाए जाते हैं जो ऐसे लेयर और एक ट्रांजिशनल। तो आओ देखते हैं। तो एपिथेलियल टिश्यू के अगर फंक्शन एक देखें तो एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन क्योंकि यार सिंपल बात है, एब्जॉर्ब करने में काम आती हैं, ये सिंपल होती हैं। फिल्ट्रेशन जैसे वो होता है अपना भैया ये स्क्वैमस तो बहुत पतला है, बिल्कुल उसकी तरह जाली की तरह काम कर सकता है। डिफ्यूजन के काम आते हैं ये एसेंशियली, यस। गैसेस के एल्वियोलाई में हमने डिफ्यूजन देखा। सिक्रीशन के काम आते हैं, सिक्रीट करने में म्यूकस सेल्स मान लो, जर्मिनल जो होते हैं, जर्मिनल किसी किसी के पास जो है जर्मिनेट करने की, माइटोसिस करने की भी शक्ति आ जाती है, कोई कोई सेंसरी भी हो जाता है, ओल्फैक्टरी एपिथेलियम जैसे जर्मिनल, जैसे कि जो फेलोपियन ओ ओ ओ ओ, ओ ओवरी में और उसमें पाए जाते हैं जो अपने सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में। तो इसके बाद देखते हैं हम सबसे पहले स्क्वैमस एपिथेलियम। तो स्क्वैमस एपिथेलियम का स्ट्रक्चर देखें तो स्ट्रक्चर सिंपल होता है, बोलते हैं ये बिल्कुल फ्लैट सेल होते हैं, बिल्कुल जैसे टाइल नहीं लगी होती, इतने पतले पतले होते हैं ये। तो ये ऐसे अजीब बहुत पतले, थोड़े से उठाओ बस, बिल्कुल ऐसे फ्लैट एंड होता है, पॉलीगोनल अरेंजमेंट में होते हैं। और ये पेवमेंट एपिथेलियम इसलिए इसको बोला क्योंकि ये पेवमेंट की तरह लगते हैं, पेवमेंट मतलब फ्लोर की तरह। तो इनकी न्यूक्लियस सेंटर पे होती हैं और इसको टेसलेटेड न्यूक्लियस एपिथेलियम भी बोलते हैं। इसके इरेगुलर ऐसे शेप की वजह से ये, ये वेव्स सी बन रही हैं सिंपल। इसके नीचे भी बेसमेंट मेम्ब्रेन ढंग से देखो, फिर कनेक्टिव टिश्यू है। तो ये क्या क्या करता है, ये लाइंस दी एल्वियोलाई हमने बताया था, ये एब्जॉर्प्शन में, उसमें डिफ्यूजन में काम आएगा, एल्वियोलाई में, बोमैन्स कैप्सूल में फिल्ट्रेशन में काम आएगा, ब्लड वेसल में जो एंडोथेलियम होता है एसेंशियली उसमें काम आएगा, बिल्कुल सही बात है। बॉडी कैविटी या सिलोमिक कैविटी, एंडोथेलियम बहुत इंपॉर्टेंट है। एंडो, एंडोथेलियम जो है सिंपल स्क्वैमस का बना होता है, ये जो है ब्लड वेसल न्यूट्रिएंट्स लेके जाते हैं दूसरे सेल तक, वहाँ डिफ्यूजन करवाता है ये प्यारा अपना स्क्वैमस। और जो है ये बॉडी कैविटी के में भी हमारी पाया जाता है, जिसको सिलोमिक एपिथेलियम भी बोलते हैं, जहाँ पे सिलोम में मिलते हैं हमारे, या मिसोथेलियम भी बोलते हैं क्योंकि बॉडी कैविटी को सिलोम बोलते हैं, और मीसोथेलियम सिलोमिक कैविटी मीसोथेलियम की बनी होती है, या पेरिटोनियम लेयर भी बोलते हैं। यही जो लेयर होती है, यही सेल्स जो होते हैं, इसी सेल्स की लेयर जो है एसेंशियली एक फ्लूइड सिक्रीट करते हैं, जिसको सिलोमिक फ्लूइड भी बोला जाता है। तो इसके बाद हम जो है क्यू क्यूबॉइडल एपिथेलियम देखते हैं, तो क्यूब जैसे होंगे, इनकी भी न्यूक्लियस सेंट्रल होती है। इसके बाद आती हैं बेसल न्यूक्लियस, पहले तो दो सेंट्रल ही होते हैं। ये थायराइड फॉलिकल्स में पाए जाते हैं और ये डक्ट ऑफ ग्लैंड्स जो होते हैं उसमें भी पाए जाते हैं, किडनी के नेफ्रॉन्स में पाए जाते हैं ये प्यारे हमारे। ये इस इनमें तीन खास बात होती है, ये इनमें तीन मॉडिफिकेशन आ सकती हैं सिलिएटेड के अलावा। अभी नॉर्मल सिलिएटेड तो हमने अलग ही कैटेगरी बना रखी है। तो पहले है कि ये जर्मिनल हो जाते हैं, मतलब इनके पास एक कैपेबिलिटी आ जाती है मियोसिस करके गैमीट्स बनाने की। तो ये हमको कहाँ मिलेंगे, ओवरी में बनता है एग तो ओवरी में मिलेगा, हमारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में बनते हैं स्पर्मेटोजोआ तो वहाँ मिलेगा, ठीक है, ऑफ टेस्टिस, बिल्कुल सही बात है। इसके बाद है ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम। तो ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम सिंपल सी बात है, ब्रश बॉर्डर जब भी नाम सुने तो ब्रश बॉर्डर समझो टूथब्रश, ठीक है। टूथब्रश को हम हिलाते हैं ना, मोटाइल है वो, तो इसका मतलब उसके जो बॉर्डर है वो मोटाइल है, ओके। तो ब्रश बॉर्डर में तो सिंपल माइक्रोविलाई होती है। माइक्रोविलाई का क्या काम, मोट, अरे ब्रश बॉर्डर मतलब ये सोचो ब्रश बॉर्डर मोटाइल नहीं होती, क्योंकि ब्रश को हमको खुद हिलाना पड़ता है, ब्रश अपने आप नहीं हिल जाती भाई।
तो यस, तो ब्रश बॉर्डर पे माइक्रोविलाई होती है। माइक्रोविलाई क्या करती हैं, एब्जॉर्प्शन का सरफेस बढ़ाती है ना। हाँ, माइक्रोविलाई एब्जॉर्प्शन का सरफेस एरिया बढ़ाती हैं, और जो स्टीरियोसीलियाई होते हैं वो सिक्रीशन का सरफेस एरिया बढ़ाती हैं, और काइनोसीलियाई हमको पता है मूवमेंट में काम करती है। तो यहाँ माइक्रोविलाई जो है अपना, हम सिंपल सी बात है, एब्जॉर्प्शन में मदद करेगी। तो पीसीटी में पेरिफेरल जो ये भी कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होती है, इसमें एब्जॉर्प्शन का काम होता है ना, जो बाहर की टट्टी है उसको एब्जॉर्ब करेंगे, तो यहाँ पे पीसीटी में काम आती है ये। इसके बाद आता है पिगमेंटेड क्यूबॉइडल। तो पिगमेंटेड क्यूबॉइडल जिसमें पिगमेंट पाए जाते हैं, तो ऐसे कहाँ है हमारी बॉडी में जहाँ पिगमेंट पाए जाते हैं, एक तो स्किन में पाए जाते हैं, एक आंखों में, तो ये रेटिना भी मिलते हैं, और हमारे जब स्किन में मेलानिन पिगमेंट होता है वो वहाँ भी क्यूबॉइडल सेल्स ही मिलते हैं, एसेंशियली वो क्यूबॉइडल सेल्स ही होते हैं। इसके बाद आता है कोलोमिनर सेल। कोलोमिनर सेल जो बिल्कुल कॉलम की तरह होते हैं, जैसे वो बना देते हैं जाली का जब लेंटर डालते हैं तो वैसे टॉल पिलर टाइप, और जो इसका बेस होता है वहाँ पे इसकी न्यूक्लियस होती है एसेंशियली, क्योंकि ये लंबे होते हैं। तो ये क्या इनका काम हो सकता है एसेंशियली देखते हैं। तो ये लाइंस ऑफ गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में और हमारे गॉल ब्लैडर में पाए जाते हैं मेनली, और ये इसमें इनमें जो है हमको वो भी देखने को मिलती हैं कुछ मॉडिफिकेशंस भी, जैसे ये एक होती है ब्रश बॉर्डर कोलमनर। तो brush border columnar, brush border का भी मतलब बताया था जहाँ पे अपनी माइक्रोविलाई होंगी, तो अब ये कोलमनर है ऊपर से इनके पास ब्रश बॉर्डर, इससे ज़्यादा हमारी पूरी बॉडी में एब्जॉर्प्शन कहीं नहीं होता, ये एब्जॉर्प्शन के बाप हैं, ठीक है। तो ये ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम ऐसे होता है, ये स्मॉल इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं, हमने बताया था गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में। और सेंसरी एपिथेलियम ये जो है कोलुमनर एपिथेलियम के साथ कुछ सेंसरी न्यूरॉन आके अटैच हो जाते हैं, तो इसको बोलते हैं ऐसे ओलफैक्ट, ऐसे उसको एपिथेलियम को बोलते हैं जो कि कोलुमनर होता है सेंसरी एपिथेलियम, और इसका एग्जांपल है ओलफैक्टरी एपिथेलियम जो हमारी नाकों में मिलता है। इसके बाद अब तीसरी कैटेगरी आ गई, हमने पढ़ लिया, ओ चौथी कैटेगरी आ गई, हमने पढ़ लिया सिंपल स्क्वैमस, और इसके बाद हमने पढ़ लिया सिंपल क्यूबॉइडल, सिंपल कोलुमनर। अब पढ़ते हैं हम सिंपल सिलिएटेड एपिथेलियम। तो सिलिएटेड का मतलब यहाँ पे सीलिया हो सकती है, सीलिया कैसी दो तरह की हो सकती है एसेंशियली, स्टीरियोसीलिया, काइनोसीलिया। तो देखते हैं सिलिएटेड कोलुमनर एपिथेलियम। तो ये अभी काइनोसीलिया वाली बात यहाँ पे काइनोसीलिया ही मिल रही है, आप ये समझ के चलो। तो सिलिएटेड कोलुमनर एपिथेलियम कहाँ कहाँ मिलता है तो वो देखो, तो ये जो है ऐसी जगहों पे मिलेगा जहाँ पे जो है हमको मूवमेंट करवाना हो, कहीं किसी चीज़ का मूवमेंट हो रहा हो, ठीक है, ऐसी जगहों पे मिलेगा ये। तो ये फैलोपियन ट्यूब जहाँ पे एग्स है, यूटरस जहाँ पे एग्स म्यूकस दोनों का मूवमेंट है यार, वासा इफरेंशिया हमारे मेल के उसमें स्पर्मेटोजोआ का मूवमेंट वहाँ पे मिलते हैं सिलिएटेड कोलोमनर एपिथेलियम। इसके बाद जो हमारी ब्रोंकियोल्स जो होती हैं, ब्रोंकियोल जो बड़े वाली होती हैं, ब्रोंकाई के बाद ब्रोंकियोल्स, जो ब्रोंकाई होती है, ब्रोंकियोल उससे पहले थोड़ी छोटी होती है, मतलब इतनी भी नहीं। फिर वेंट्रिकल्स जो होती हैं हमारे ब्रेन की, जिसमें सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड का मूवमेंट होता है, central canal of spinal cord, इन सब में सी एस एफ का मूवमेंट होता है, तो इसलिए वहाँ पे सिलिएटेड कोलोमनर मिलते हैं। सिलिएटेड क्यूबॉइडल जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा रेयर होते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ स्मॉल ब्रोंकियोल्स में मिलते हैं, ठीक है, स्मॉल ब्रोंकियोल्स में बहुत रेयर होते हैं ये। इसके बाद आते हैं हम सूडो स्ट्रेटिफाइड। तो सूडो का मतलब आता है फॉल्स स्ट्रेटिफाइड का मतलब मल्टीपल लेयर्स, लेयर स्ट्रेटिफिकेशन है इधर, ठीक है। तो यहाँ पे सिंगल लेयर है पर तो एसेंशियली ऐसा कैसे लगता है कि ये सूडो स्ट्रेटिफाइड है, तो इनकी न्यूक्लियाई अलग अलग लेवल पे होती हैं और ये एक एपिकल सभी सेल जो हैं एपिकल उस तक नहीं पहुँचते, एक एपिकल सरफेस तक, तो इसलिए ये सूडो स्ट्रेटिफाइड लगते हैं। तो जैसे इसका एग्जाम ये दो तरह के हो सकते हैं, मैं आपको पहले भी ये इसका फंडा एक्सप्लेन कर चुका हूँ। पहला होता है सीलिएटेड सूडो स्ट्रेटिफाइड, तो इसमें एसेंशियली क्या होता है ना, यहाँ पे सीलिया पाए जाते हैं इन सूडो स्ट्रेटिफाइड के ऊपर। तो ये क्या करते हैं, lines the upper tract trachea and bronchi, ठीक है, फिर ब्रोंकियोल्स आगे, ट्रैकिया ब्रोंकाई ब्रोंकियोल्स, ठीक है। तो ब्रोंकियोल्स को कौन करता है, सीलिएटेड कोलोमनर, और ट्रैकिया और ब्रोंकाई टीबी, टीबी जिसको है मतलब उसको सूडो स्ट्रेटिफाइड खराब, आप ये समझ लो बस, मेरे को नहीं पता, आपको ऐसे याद रखना है। जिसको टीबी है उसका सूडो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम है, जो कि सीलिएटेड वाला सूडो स्ट्रेटिफाइड सीलिएटेड। इसके बाद जो है सीलिएटेड सूडो स्ट्रेटिफाइड, इसका नॉन सीलिएटेड सूडो स्ट्रेटिफाइड, ये बेसिकली एपिथेलियल जो लाइन करता है लार्ज डक्ट्स के ग्लैंड की और मेल यूरेथ्रा में पाया जाता है। नॉन सीलिएटेड सूडो स्ट्रेटिफाइड, इसका आगे फंक्शन भी देखेंगे, ये कैसे जो है काम करता है, मदद करता है हमको। तो एसेंशियली ये जो है एपिथेलियम है ऐसा जो लार्ज डक्ट्स के ग्लैंड को लाइन करता है और मेल यूरेथ्रा में पाया जाता है उधर, क्योंकि वो पेशाब स्टोर करता है, उसको फ्लेक्सिबल होना चाहिए। एपिथेलियम लाइन ब्लड वेसल, देखा मैंने कहा था ना इंपॉर्टेंट है स्क्वैमस एपिथेलियम। अभी देखते हैं ciliated epithelium occurs in trachea, trachea में सूडो सीलिएट, हाँ सूडो स्ट्रेटिफाइड सीलिएटेड। लंग्स में, लंग्स में इस क्या मूवमेंट का काम है, लंग्स तो यार सिर्फ उसको स्टोर करने के लिए होते हैं। एपिथेलियम सेल मिलते हैं सिंपल लंग में, कुर्ज़गेज़ाक्ट में देखा था। ट्रैकिया लीवर कोई मतलब नहीं, ट्रैकिया ब्रोंकियोल्स में हाँ स्मॉल ब्रोंकियोल्स हो गए या फिर सिंपल ब्रोंकियोल भी हो गए, उनमें भी जो हमारे सीलिएटेड क्यूबॉइडल या कोलोमिनर मिलते हैं। फेलोपियन ट्यूब में यस सीलिएटेड कोलोमिनर मिलता है। ओके, तो ये हो गया आंसर। तो now let's see, अभी हमने सब सूडो स्ट्रेटिफाइड तक कंप्लीट कर लिया। अब हम देख रहे हैं ग्लैंडुलर एपिथेलियम। तो ग्लैंडुलर एपिथेलियम में सबसे पहली बात है ये हमको याद रखना कि जो epithelial टिश्यू है, सिंपल epithelial टिश्यू, वो एसेंशियली तीन ही टाइप का होता है, स्क्वैमस, क्यूबॉइडल, कोलमनर, और एक सूडो स्ट्रेटिफाइड, वो अलग बात है, चार ही तरह का होता है। अब उसकी मॉडिफिकेशन, या वो सीलिएटेड हो गया या वो ग्लैंडुलर हो, वो इन्हीं तीन सेल्स का बेसिकली अगर मैं कहूँ और स्पेसिफिकली तो दो सेल का, क्यूबॉइडल और कोलमनर, कोलमनर का ही मॉडिफिकेशन होता है। तो ये मॉडिफाइड क्यूबॉइडल और कोलमनर एपिथेलियम सेल्स ही होते हैं एसेंशियली। ग्लैंड दो तरह के होते हैं, यूनिसेलुलर ग्लैंड, गोबलेट सेल, जैसे कि ये बेसिकली क्यूबॉइडल कोलमनर दोनों हो सकते हैं जो म्यूकस सिक्रेट करते हैं, और मल्टी सेलुलर ग्लैंड हो गए कई तरह के जिनके पास डक्ट पाए, जैसे जैसे हमारे सलाइवरी ग्लैंड, इनमें डक्ट होता है, कॉपर्स ग्लैंड, ये पैरोटिड, ये वगैरह जो ये ग्लैंड होते हैं, ये हमारे एंड एक्सोक्राइन ग्लैंड होता है। एक्सो मतलब जिसके पास हो अपना ये डक्ट हो, एक्सोक्राइन ग्लैंड। एंडोक्राइन जो सीधा ब्लड स्ट्रीम में जो है अपने हार्मोन को रिलीज करें या फिर अपने सिक्रेशन को रिलीज करें। अब इसके बाद ग्लैंडुलर एपिथेलियम को हम क्लासीफाई करते हैं ऑन बेसिस ऑफ स्ट्रक्चर। सबसे पहला होता है सिंपल ट्यूबुलर, जो कि हमारे जो इंटेस्टाइनल ग्लैंड है, क्रिप्टो लीवर, उनमें मिलता है। इसके बाद आता है ब्रांच ट्यूबुलर। ब्रांच ट्यूबुलर ऐसे ग्लैंड्स होते हैं जो हमारे गैस्ट्रिक ग्लैंड में, गैस्ट्रिक उसमें पाए जाते हैं, जो भी है गैस्ट्रिक ग्लैंड्स जो होते हैं वो उनका स्ट्रक्चर ब्रांच ट्यूबुलर जैसा होता है।
इसके बाद आते हैं कॉइल ट्यूबुलर, ये तो हमको रट चुका है, ये स्वेट ग्लैंड्स होते हैं जिनको सुडोरिफेरस ग्लैंड्स भी बोला जाता है। सिंपल एल्वियोलर जो ये फ्रॉग की स्किन में पाए जाते हैं और मेल यूरेथ्रा में बहुत रेयरली कभी कभी किसी किसी में मिलते हैं। सिंपल एल्वियोलर या एक नाइनर एल्वियोलर भी बोलते हैं इनको, एक है ना ये सेक्यूलर जो भी है ये, ये फ्रॉग, फ्रॉग की स्किन में पाए जाते हैं, इसलिए वो चिपचिपी होती है, ये वहाँ पे सिक्रीशन में मदद करते हैं। इसके बाद आते हैं ब्रांच एल्वियोलर। ब्रांच एल्वियोलर हमारे सेबेशियस ग्लैंड होते हैं। इसके बाद आते हैं कंपाउंड ट्यूबुलर। कंपाउंड ट्यूबुलर की बात करें तो मेमोरी ग्लैंड ऑफ प्रोटोथेरियंस, ये प्रोटोथेरियन के पैर की तरह ना बिल्कुल कंपाउंड एपिथेलियम, तो उनके मेमोरी ग्लैंड ऑफ प्रोटोथेरियन में मिलते हैं। प्रोटोथेरियन मतलब एग लेइंग मैमल्स। तो कंपाउंड एल्वियोलर, कंपाउंड एल्वियोलर जो हमको अपने सलाइवरी ग्लैंड्स में देखने को मिलता है, सब लिंगुअल और सब मैक्सिलरी या सब मैंडिबुलर भी जिसको बोलते हैं। इसके बाद आता है compound tubular alveolar. Compound tubular alveolar glands जो हैं हमको हमारे मेमोरी ग्लैंड्स और पैनक्रियाटिक ग्लैंड और पैरोटिड सलाइवरी ग्लैंड में देखने को मिलते हैं। इसके बाद आते हैं ये ऑन द बेसिस ऑफ जो है type mode of secretion glandular cells को हम क्लासीफाई कर रहे हैं जो सिक्रीट करते हैं। तो वो बेसिकली दो तरह के होते हैं, ये तीन तरह के होते हैं। मीरोक्राइन जो मतलब मीरोक्राइन जो जिस जो ये एसेंशियली सब ज़्यादातर तरह के जो ग्लैंड्स होते हैं वो ऐसे ही होते हैं हमारे बॉडी में जितने भी होते हैं, जैसे स्वेट ग्लैंड हो गया, सलाइवरी ग्लैंड हो गया और पैनक्रियाज हो गया। ज़्यादातर ये वाटर सिक्रीशन होता है इनका। क्यों? क्योंकि देखो इनमें साइटोप्लाज्म कम है, साइटोप्लाज्म में ज़्यादातर लिपोपॉलीसैकेराइड ही तो होते हैं, वही तो चिपचिपा बनाते हैं उसको। एपोक्राइन अगर देखें, एपोक्राइन इसमें ऊपर का पार्ट सेल का कट जाता है खटक और सिक्रीटन सिक्रीशन के साथ ही जो है मिलता है, तो चिपचिपा मीडियम चिपचिपा होगा ये। तो ऐसा मिल्क होता है ना, तो ये मेमोरी ग्लैंड्स ऐसा सिक्रीट करते हैं। होलोक्राइन ग्लैंड जो पूरा ही मतलब फट जाते हैं, जो बहुत चिपचिपे होंगे अभी, क्योंकि इनका सारा साइटोप्लाज्म हमारे पास है, तो सारे लिपिड हमारे पास है। तो ऐसे तो ऑयली ग्लैंड्स होते हैं, सेबेशियस ग्लैंड हमारी बॉडी में। अब इसके बाद on basis of nature of secretion, जो ये सिक्रीशन दे रहे हैं वो हमको, वो कैसा है, वाटर ही है कैसा, तो सरस, वाटर तो सरस होता है, तो सेरस ग्लैंड्स जो होते हैं वो वाटर सिक्रीशन देते हैं, जैसे कि हमारे पैनक्रियाटिक ग्लैंड, नहीं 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 स्वेट ग्लैंड्स जो हो गए, हमारे डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हो गए, ठीक है। इसके बाद जो है म्यूकस ग्लैंड की बात आती है, तो वो तो गॉबलेट सेल ही होते हैं, तो अजीब ही बात थी। अब सेरोम्यूकस ग्लैंड जो होते हैं, ऐसे ग्लैंड होते हैं पेनक्रियाज वाले, सेरोम्यूकस ग्लैंड जैसे पेनक्रियाज हो गया, और कौन सा हो गया, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में मिलते हैं ये, जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट सिर्फ म्यूकस थोड़ी ना सिक्रीट करता है, वाटर भी तो सिक्रीट करते हैं। एसेंशियली बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रेट्रो और ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के जो ग्लैंड्स होते हैं वो सिर्फ म्यूकस वाले नहीं होते भाई, वो जो है सेरोम्यूकस वाले होते हैं, ठीक है, मिक्स ग्लैंड होते हैं वो। गोबलेट सेल के बारे में बात करें तो यूनिसेलुलर ग्लैंड होते हैं, ये तो याद ही रखना। Which of the gland do not have ducts, तो सलाइवरी ग्लैंड में डक्ट होता है, ये मेमोरी ग्लैंड में अपना अपना डक्ट होता है, एपोक्राइन होते हैं ये, इनके सेल्स इन इंटेस्टाइनल ग्लैंड में भी होते हैं, जो हमने ट्यूब सिंपल ट्यूबुलर देखा था, एड्रिनल में भी होते हैं। मेमोरी ग्लैंड शायद सिंपल ब्रांच ट्यूबुलर होते हैं ये, जहाँ तक मेरे को लग रहा है। हाँ मेमोरी ग्लैंड ह्यूमंस की बात हो रही है तो, तो देखो ये ट्यूबुलर एल्वियोलर है वाले ब्रांचड है, और प्रोटोथेरियन की तो ऊपर है तो वही essentially tubular. Salivary gland, yes salivary gland दोनों वो हैं, ब्रांच एल्वियोलर और जो है अपना वो अपना ब्रांच ट्यूबुलर एल्वियोलर। तो एक गलती हो गई थी पिछले जो वीडियो थी उसमें गोबलेट सेल का जब आया था यूनिसेलुलर होते हैं, तो उसमें एक बात मैं बताना भूला कि गोबलेट सेल जो होते हैं हर ट्रैक्ट की लाइनिंग में पाए जाते हैं, ये उसकी एक बात थी। तो अब हम नई चीज़ स्टार्ट कर रहे हैं एपिथेलियम सेल्स, जो कि कंपाउंड एपिथेलियम सेल्स हैं। तो पहला आता है स्ट्रेटिफाइड, जो स्ट्रेटिफाइड में होते हैं उसमें स्ट्रेटिफाइड का मतलब ये लेयर्स में पाए जाते हैं, दो या उससे ज़्यादा लेयर मिलती हैं, और ये एक ले अंडर लाइंग जो है बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर लाई करते हैं। इसके बाद आते हैं इसमें तीन तरह के होते हैं, बेसिकली एपिथेलियम टिश्यू ही तीन तरह का होता है, स्क्वैमस, क्यूबॉइडल और सिलिएटेड, ठीक है, और कोलमनर। तो सबसे पहला है स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम, जिसको स्क्वैमस इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसकी जो अपर लेयर है, अपर लेयर है जो लेयर वाला होता है ना, या अपर स्ट्रेटा है, वो स्क्वैमस सेल्स की होती है, स्क्वैमस एपिथेलियम सेल्स की। तो इसमें ऐसे लेयर लेयरिंग के नाम दे रखे हैं। सबसे नीचे वाली लेयर होती है उसको बोलते हैं स्ट्रेटम जर्मिनेटिवम या स्ट्रेटम मालपिकी, वो कोलमनर सेल्स की होती है। उसके बाद एक लेयर आती है उसको बोलते हैं स्ट्रेटम ग्रैनुलोसम, और ये क्यूबॉइडल सेल्स की होती है। फिर स्ट्रेटम लूसिडम, और ये बेसिकली कोलमनर सेल्स, ये जो स्ट्रेटम मालपिकी या स्ट्रेटम जर्मिनेटिवम है, ये जर्मिनेशन की कैपेबिलिटी, तो ये ऊपर ऊपर मूव होते रहते हैं, समझ रहे हो। ये ऊपर के सेल बनाते हैं, फिर ये सेल ये सेल बन जाते हैं, ये ये बन जाते हैं। इसको सबसे ऊपर वाले होते हैं जो अपने ये हैं स्क्वैमस एपिथेलियम, इनको बोलते हैं स्ट्रेटम कॉर्नियम, ठीक है। तो कॉर्निया ऊपर की चीज़ होती है ना सबसे, देखो, हाँ, तो ये हो गई स्ट्रेटम कॉर्नियम। तो स्ट्रेटम कॉर्नियम होता है हमारा स्क्वैमस सेल्स। तो अब स्ट्रेटम कॉर्नियम की एक खास बात है, स्ट्रेटम कॉर्नियम के अंदर कभी कभी जो सेल्स हैं ऊपर के, वो उनके अंदर केराटिन भरता रहता है और वो सेल डेड हो जाते हैं, ऐसा भी हो सकता है, उसको बोलते हैं केराटिनाइज्ड स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम। जब ऐसा नहीं होता, ऊपर के सेल लिविंग होते हैं, अपना सिंपल फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं, तो उनको बोलते हैं नॉन केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम या non keratinized stratified squamous epithelium. तो on basis of the keratin pigments present in the stratum corneum या फिर on general squamous epithelium, stratified squamous epithelium, तो we have classified this into keratinized and non keratinized. तो केराटिनाइज में क्या होता है, ऊपर केराटिन की लेयर मिलती है, ये वाटर के इम्परमिएबल होते हैं, डेड सेल्स होते हैं एसेंशियली, और ये स्किन ऑफ एमनियोट्स में मिलती है, बर्ड्स, मैमल और रेप्टाइल्स होते हैं एसेंशियली एमनियोट्स। जो नॉन केराटिनाइज्ड होती है, जो वो उसमें लिविंग सेल्स होते हैं, ये परमिएबल होती है वाटर के, ये जो है प्रोटेक्शन में काम आते हैं। ओ मैं एक बात बताना भूल गया, जो ये अपने ये सेल होते हैं एपिथेलियम के सेल होते हैं, ये अपने ये जिसमें स्ट्रेटिफिकेशन होती है या फिर ये स्ट्रेटिफाइड जो सेल्स होते हैं इनके अंदर लेयर आ गई, तो ये डिफ्यूजन वगैरह इन सब में जो है इनका काम ढंग से नहीं रहा, इसलिए इनके ऊपर सीलिया नहीं पाई जा रही। एक चीज़ देख रहे हो, ये ग्लैंड का काम नहीं कर रहे, क्यों? क्योंकि ये बने ही प्रोटेक्शन के लिए हैं भाई, ये भगवान ने बनाया है इनको प्रोटेक्शन के लिए। इतनी लेयर इसलिए ताकि ऐसे कुशन की तरह काम करें, कुछ लगे तो ऐसे प्रोटेक्ट कर पाए हमारे बेचारे। जो स्क्वैमस सेल क्या है, इतने पतले पतले बेचारे कोलुमनर, इनके सामने क्या एक लेयर कोलुमनर की कुछ है, सिंपल एपिथेलियम कुछ है इनके आगे, ये तो प्रोटेक्शन का काम करते हैं भाई साहब। तो ऐसी कौन कौन सी जगह है जहाँ पे प्रोटेक्शन की जरूरत है हमको, वहीं पे मिलेगा हमारा non keratinized stratified squamous epithelium. अब देखा हमने एपिडर्मिस में तो मिल गई जरूरत, अब मुंह जो होता है हमारा मुंह, उसमें भी तो मिलते हैं ये, उसमें भी मिलेंगे ये, क्या कहते हैं नॉन केराटिनाइज्ड वाले स्ट्रेटिफाइड। क्यों, मुंह में तो क्या क्या खाते रहते हैं हम, क्या क्या हड्डी खा लें किसी जानवर की, तो क्या वहाँ प्रोटेक्शन की जरूरत नहीं है? बिल्कुल है। तो लाइन ऑफ अपर जो हमारा मुंह का पार्ट है ना, थोड़ा सा बस गले तक, थोड़े यहाँ तक, तो वहाँ तक जो है हमको मिलेगा। और जो वजाइना होती है और हमारा कॉर्निया होता है, कॉर्निया में कुछ लग जाए तो समझ रहे हो, देखो इसलिए कॉर्निया होता है हमारा, वहाँ पे, वहाँ पे ये मिलते हैं हमको। तो बकल कैविटी की लाइन होगी हमारी पूरी, और जो है बकल कैविटी में मुँह वो आ गया पीछे तक, वो ढंका सा घंटा सा लटका रहता है। उसके बाद जो फेरिंग्स है, फेरिंग्स में फेरिंग्स फिर लैरिंग्स, लैरिंग्स तो voice बॉक्स होता है, तो कार्टिलेज का, वहाँ प्रोटेक्शन की कोई जरूरत नहीं। फेरिंग्स में जरूरत है, खाते पीते रहते हैं। Upper one third part of oesophagus बिल्कुल ज़रूरत है, क्योंकि कुछ चोक हो जाए तो उल्टा थूक सकते हैं ना, इसलिए वहाँ प्रोटेक्शन की ज़रूरत है वहाँ तक। तो वजाइना में प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, बिल्कुल ज़रूरत है। कॉर्निया में हाँ भाई है, कॉर्निया तो इतना सेंसिटिव है। इसके बाद हमारी स्किन का वो है ये बेसिकली एक फोटो। स्किन के ऊपर सबसे पहले एपिडर्मिस है। एपिडर्मिस बेसिकली एक्टोडर्मल ओरिजिन की होती है, ये एक्टोडर्मल एपिडर वो सेल होते हैं, ये अपने epithelial सेल। इसके बाद आती है डर्मिस, जो कि मीसोडर्मल इन ओरिजिन होती है। डर्म डर्मिस के में कई चीज़ें मिलती हैं, ब्लड वेसल मिलती हैं, नर्व्स मिलते हैं। देखो सबीशियस ग्लैंड है ये, ये हेयर फॉलिकल के साथ जो लगा हुआ ये सबीशियस ग्लैंड है भाई साहब। और ये देखो ये, ये रहा अपना, जहाँ पे मैडम ने <laughs> फिंगर लगाई है, ये अपना स्वेट ग्लैंड है, सुडोरिफेरस ग्लैंड। इसके नीचे सबक्यूटेनियस फैट की जो लेयर मिलती है। इसके बाद हम देखते हैं स्ट्रेटिफाइड क्यूबोइडल एपिथेलियम। तो अभी हमने देख लिया स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम, तो अब स्ट्रेटिफाइड क्यूबोइडल। तो स्ट्रेटिफाइड जो क्यूबोइडल है वो skin, dermis of fish, urodeles, इन सब में मिलता है। Large duct of pancreas, salivary glands, और जो है ये फीमेल के यूरेथ्रा में मिलता है, मेल के नहीं फीमेल के यूरेथ्रा में, ठीक है। ये मिलते हैं सिंपल क्यूबोइडल। और जो है मेल के में देखेंगे, मेल के में जो है हमारे वो मिलते हैं ट्रांजिशनल। तो ये स्ट्रेटिफाइड कोलोमिनर एपिथेलियम बहुत ज़्यादा रेयर होता है, बहुत रेयर होता है, और ये सिर्फ और सिर्फ एम्ब्रियोनिक लाइफ में मिलता है। तो स्ट्रेटिफाइड टिश्यू खत्म। अब आते हैं transitional epithelium. Transitional epithelium male में वो मैंने गलत बोला, सिर्फ फीमेल का जो यूरेथ्रा है उसी में मिलता है वो स्ट्रेटिफाइड क्यूबोइडल कोलुमनर।
ठीक है, क्यूबॉइडल को <laughs> क्यूबॉइडल एपिथेलियम, स्ट्रेटिफाइड क्यूबॉइडल एपिथेलियम। इसके बाद आते हैं जो अपने ट्रांजिशनल एपिथेलियम होते हैं। ट्रांजिशन मतलब जो ट्रांजिस्ट करे, तो देखो ये इससे यहाँ से यहाँ आता है, ये फर्स्ट पोजीशन से सेकंड, ये ट्रांजिशन हो रहा है ना, सेम सेल्स हैं, एक इसकी मतलब स्ट्रक्चर से में ट्रांजिशन आ गया, तो इसको इसलिए बोलते हैं ट्रांजिशनल एपिथेलियम। इसके ऊपर चार से पाँच लेयर होती हैं कम से कम, और ये साइड जो है डायरेक्टली लेस करता है कनेक्टिव टिश्यू के ऊपर, नो बेसमेंट मेम्ब्रेन, ठीक है। ये इसकी खास बात है ट्रांजिशनल एपिथेलियम की। ये यूरिनरी ब्लैडर में, यूरेटर्स में और रीनल पेल्विस, जो कि अपने यूरिनरी ब्लैडर का स्टार्ट होता है वहाँ मिलता है, ureters, urinary bladder, renal pelvis में। देखो ये इसकी रिलैक्स स्टेट है जब पेशाब इसमें कम भरा हुआ है, अब ये इसकी स्ट्रेच स्टेट है जब पेशाब बाहर, तो ये इसलिए इसको बोलते हैं ट्रांजिशनल एपिथेलियम। ये सिर्फ और सिर्फ पेशाब की जगहों पे मिलता है, इसलिए इसको यूरोथेलियम बोला जाता है। Compound squamous epithelium occurs in, कहाँ पे मिल सकता है कंपाउंड स्क्वैमस एपिथेलियम? पहली बात तो प्रोटेक्शन में ही मिलेगा क्योंकि स्ट्रेटिफाइड है ये, तो ठीक है, स्ट्रेटिफाइड प्रोटेक्शन की कहाँ जरूरत है? स्टमक में जरूरत है ना, स्टमक में तो जा चुका है वहाँ पे एच सी एल पहले से, इंटेस्टाइन में, स्टमक में गया तो इंटेस्टाइन, ट्रैकिया में कार्टिलेज होती है, वहाँ प्रोटेक्शन की तो कोई जरूरत ही नहीं ढंग से। फेरिंग्स की बात करें, बल्कि ट्रैकिया में तो होनी नहीं चाहिए इतनी बड़ी बड़ी लेयर, बड़ी बड़ी लेयर्स होंगी तो एयर को जाने में मुश्किल होगी। फेरिंग्स में ये है बेबी, फेरिंग्स में तो जरूरत होती है, फेरिंग्स के बाद लैरिंग्स आता है, वहाँ तो खाना है हमारा, तो ठीक है। इसके बाद यही इतना ही है। वाह, हमने पचास मिनट में सब चार लेक्चर दुनिया का असंभव काम कर दिखाया है, और वीडियो की लेंथ मुश्किल से पच्चीस मिनट की बनी है। इसको और टू एक्स स्पीड पर देखोगे तो धूम मच जाएगी।